हेलो गाइस, आज हम एक्सप्लेन करेंगे 2021 में रिलीज हुई एक हॉरर थ्रिलर फिल्म जिसका नाम है The Exorcism of God. और सुना है ये फिल्म काफ़ी हॉरिबल है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की एक्सप्लेनेशन। मूवी स्टार्ट होती है और 2003 का टाइम दिखाया जाता है, जहां बारिश की रात में हम एक आदमी को देखते हैं जिसका नाम डॉक्टर नेल्सन था और वो घबराते हुए चर्च पहुंचते हैं जहां उसका मुलाकात फादर पीटर से होता है। और डॉक्टर नेल्सन उन्हें अपने साथ ले जाने के लिए आए थे क्योंकि उन्हें फादर पीटर की ज़रूरत थी। एंड फाइनली वो फादर को लेकर उस मेंशन में पहुंच जाते हैं जहां उनकी ज़रूरत थी। और वहां पहुंचकर फादर देखते हैं कि वह एक लेडी पॉजेस्ड है जिसका नाम मैगेली था और वो लड़की एक डेमन से बुरी तरह से पजेस्ड थी और उस डेमन ने उसकी हालत काफी खराब कर दी थी। फादर पीटर अपने फर्स्ट एक्सॉर्सिज्म के लिए आए थे, इस वजह से वो काफी डर रहे थे। इसके बाद वो अपने साथी फादर माइकल को कॉल करते हैं और पीटर उसे एक्सॉर्सिज्म करने के लिए कहते हैं, लेकिन माइकल मना करते हैं क्योंकि फादर पीटर ने अभी तक उसकी ट्रेनिंग पूरा नहीं किया था, इस वजह से वो डेमन उस पर भी अटैक कर सकते हैं। लेकिन पीटर कहते हैं कि इस लेडी की हालत काफी ज्यादा खराब है, मुझे एक्सॉर्सिज्म करना ही होगा। माइकल एक्सॉर्सिज्म करने की परमिशन नहीं देते। इसके बाद पीटर अपना फोन रख देते हैं और खुद एक्सॉर्सिज्म करने के लिए रेडी होते हैं। वो पहले उस रूम में से सबको बाहर कर देते हैं और उस डेमन पर अपना एक्सॉर्सिज्म स्टार्ट करते हैं। पीटर एक्सॉर्सिज्म करने के टाइम वीडियो रिकॉर्डिंग भी स्टार्ट कर देते हैं क्योंकि आगे के लिए उसे प्रूव रखना था। और अब ये डेमन काफी पावरफुल था जिस वजह से वो इजीली मेगेली की बॉडी से नहीं जा रहा था। वो डेमन मेगेली के कपड़े फाड़ कर पीटर को सेड्यूस करने लगता है क्योंकि उसे पता है कि पीटर मेगेली से कहीं ना कहीं लव करता है, क्योंकि मेगेली उसी चर्च में नन है जहां पीटर रहता है। इस बात का फायदा डेमन उठाने लगता है और अब पीटर उसके बॉडी से अपने अट्रैक्शन हटाने की काफी कोशिश करता है, लेकिन डेमन लगातार उसे सेड्यूस करने लगता है और तभी मेगेली पीछे बेड पर गिर जाती है। अब जैसे ही पीटर उसे चेक करने के लिए जाता है तभी वो डेमन पीटर को किस करने लगता है और उसके साथ इंटीमेट होने लगता है। फादर पीटर खुद को काफी रोकने की कोशिश करता है और कुछ ही देर में डेमन मेगेली की बॉडी छोड़कर पीटर की बॉडी में घुस जाता है और उसके साथ इंटीमेट हो जाता है। और यहाँ ये सीन शिफ्ट होता है और हमें 18 इयर्स बाद का सीन दिखाया जाता है जहाँ एक जेल में एक गार्ड प्रिजनर को खाना दे रहा था। और जैसे ही वो एक लॉकअप में अपना हाथ डालता है तभी अंदर से कोई उसके हाथ के फिंगर को खा जाता है। दूसरा गार्ड आकर किसी तरह उन्हें बचा लेता है, यानी कि उस लॉकअप में एक पोजेस लेडी भी थी। अब सीन चेंज होता है और हम फादर पीटर को देखते हैं जो कि बिल्कुल ठीक थे और वो अब पुअर लोगों को खाने देके उनकी हेल्प कर रहे थे। एक दिन एक लेडी पीटर से हेल्प मांगने आती है। वो कहती है कि उसकी बेटी काफी दिन से बीमार है। पीटर उसके घर जाते हैं और होली वाटर से उसे चेक करता है, लेकिन वो लड़का कोई भी अजीब हरकत नहीं करता है। इसका मतलब ये था कि वो बीमार है, ना कि पोजेस्ड। इसके बाद वो उसे हॉस्पिटल लेके जाते हैं। डॉक्टर नेल्सन उसे बताते हैं कि सिटी में एक अजीब तरह की वायरस स्प्रेड हो गई है, जिसकी वजह से बच्चे लगातार बीमार पड़ रहे हैं। उसके बाद फादर सब बच्चों के लिए चर्च में प्रे करते हैं कि सब बच्चे ठीक हो जाएं। फिर वह नेल्सन आते हैं और कहते हैं कि इस वीक में बीमारी की वजह से चार बच्चों की डेथ हो गई है। पीटर मेगली के साथ उस इंसिडेंट के लिए अब तक खुद को दोषी मान रहा था। वो ये सब चर्च के लीडर के सामने कन्फेस करता है और कहता है कि उसे काफ़ी टाइम पहले एक पाप हो गया था और लीडर कहते हैं जो भी हुआ उसे भूल जाओ, तुमने काफ़ी लोगों की हेल्प की है और गॉड तुम्हारे साथ है। पीटर उसे उस रात की वीडियो क्लिप देने आया होता है जिसमें वो मेगली के साथ इंटीमेट हुआ था, लेकिन उसमें देने की हिम्मत नहीं होती। तभी लीडर उसे कुछ पैसे देता है जिससे उन बीमार बच्चों की हेल्प हो पाए और पीटर उस पैसों से उन बच्चों के लिए काफ़ी सामान लाता है। और रात में पीटर गॉड के सामने फिर से खुद को दोषी मानने लगता है। तभी उसे बाहर से किसी के चिल्लाने की आवाज आती है। अब वो चर्च में देखने चला जाता है। वह उसे अजीब से चलने के निशान मिलते हैं, जिसके बाद वो उनका पीछा करने लगते हैं। तभी उनके सामने डेमन से पजेस्ड एक इंसान आ जाता है, जिसे देखकर वो काफी शॉक हो जाता है। लेकिन फिर हम देखते हैं कि ये सिर्फ उसका एक बुरा सपना है। इसके बाद फिर से डेमन उसके पीछे से आकर उस पर अटैक कर देते हैं, लेकिन ये भी एक सपना ही होता है। इसके बाद पीटर अपने नींद से जाग जाता है और तभी उसे उसी जेल वाले गार्ड का फोन आता है जहां वो डेमन लॉकअप में था और वो गार्ड पीटर से कहता है कि यहाँ पर एक प्रिजनर की हालत बहुत खराब है। वो उसे जेल में आने के लिए कहता है। Then next day Peter उसे देखने के लिए जेल में नेल्सन को अपने साथ लेके जाता है। अब वो उसी लॉकअप के अंदर आके उसे देखने लगता है। वहाँ वो देखता है कि एक लेडी जो डेमन से बहुत बुरी तरह से पजेस्ड है। यहाँ वो डेमन उन सभी को डराने लगता है और वैसे ही करता है जैसे मगली वाला डेमन कर रहा था। और पीटर वहाँ कोई भी एक्सोर्सिज्म किए बिना जेल से बाहर आ जाता है और जैसे ही वो बाहर आते हैं उन्हें अजीब सी आवाज सुनाई देने लगते हैं, जिसे वह प्रेजेंट सभी परेशान हो जाते हैं। इसके बाद पीटर दूसरे रूम में उस गार्ड से बातें कर रहे होते हैं। तभी वहाँ मेगली आती है और हमें पता चलता है कि वो लॉकअप वाली लेडी और कोई नहीं बल्कि पीटर और मेगली की बेटी एस्पेरांजा है। असल में 18 इयर्स पहले जब वो दोनों डेमन की वजह से इंटीमेट हो रहे थे, तभी डेमन पीटर के थ्रू उनके होने वाले बच्ची में चला गया। तभी से उसकी बेटी ऐसी ही है। पीटर बाहर आकर मेगली से कहता है कि मैं उस टाइम एक डेमन की पजेस्ट में था और इसी वजह से डेमन मेरे थ्रू वो सब कर रहा था। मेगली उसे अपनी बेटी को बचाने के लिए कहती है। उसी रात जब पीटर सो रहा होता है तो हम देखते हैं कि उनके ऊपर कोई है। तभी पीटर की आंख खुलती है और उसे फिर से वो डेमन दिखने लगते हैं जो कि चर्च में था। हम देखते हैं कि वो चर्च वाला डेमन खुद जीसस ही है जो कि पीटर की ड्रीम में एक डेमन की तरह दिख रहे थे।
अगले दिन पीटर हॉस्पिटल जाते हैं और उसे पता चल जाता है कि उस लड़के की डेथ हो गई है जिसे वो यहाँ लेकर आए थे। नेल्सन बताता है कि उसकी डेथ कोई वायरस की वजह से नहीं हुई है। पीटर तभी समझ जाता है कि उसकी डेथ कोई डेमन की वजह से ही हुई है। उस लड़के की माँ यहाँ आती है और अपने बेटे की डेथ पे दुखी होती है। इसके बाद पीटर उस लड़के की डेथ पर प्रे करने लगते हैं, जिस पर उसे लड़के की माँ कहती है इस दुनिया में गॉड है ही नहीं। वो ये सिर्फ अपने बेटे की दुख में बोल रही थी। रात में पीटर जब बच्चों के साथ खेल रहे होते हैं वह मेगली आती है। पीटर को खेलते देख उसे वो दिन याद आते हैं जब वो भी चर्च में काम करती थी। अब पीटर अपनी बेटी को बचाने का डिसीजन लेते हैं और नेक्स्ट डे चर्च के लीडर से मिलने चला जाता है, जहां लीडर उसे एक्सोर्सिज्म करने की परमिशन दे देते हैं। पीटर उन्हें नहीं बताते कि वो उसकी ही बेटी है। एक्सोर्सिज्म में अपने हेल्प के लिए पीटर लंदन से फादर माइकल को बुलाते हैं, जिसे हमने फिल्म के स्टार्टिंग में देखा हुआ था। माइकल एक एक्सपीरियंस्ड फादर था और यह पीटर कहता है कि उनको डेमन ने कैसे पजेस्ड किया था। यह सुनकर माइकल कहते हैं कि जरूर तुम्हारे अंदर गॉड है जिसने तुम्हारी हेल्प की। पीटर उसे नहीं बताते कि वो पजेस्ड लड़की उसकी बेटी है। इसके बाद पीटर उस रिकॉर्डिंग टेप को आग में जला देते हैं जिसमें वो मेगली के साथ इंटीमेट हुए थे। फिर सीन पास्ट में शिफ्ट होता है और हम देखते हैं कि मेगली के अंदर से डेमन निकलकर पीटर के थ्रू इंटीमेट हो रहा था। इसके बाद मेगली की फैमिली वहाँ आती है और मेगली को ठीक देखकर पीटर को thanks कहती है। अब कहानी प्रेजेंट में आती है और हम चर्च में एक सिस्टर कैमिला को देखते हैं जो गॉड के सामने प्रे कर रही थी। तभी उसे अजीब आवाज आने लगती है। उसे भी वहाँ कुछ अजीब निशान मिलते हैं और वो उन निशानों का पीछा करती है। तभी सडन उसके सामने एक डेमन आता है जो कि मदर मेरी की तरह दिख रहे थे। उसके बाद वो डेमन कैमिला पर अटैक कर देते हैं और उसके बॉडी को पोजेस्ड करके वो ऑर्फन्स वाले बच्चों की तरफ जाने लगते हैं। वो बच्चों के रूम में आते हैं जहाँ वो लोग उस टाइम सो रहे थे। मैगली उसे पहचान लेती है कि वो एक डेमन है। फिर वो उसे बच्चों के पास जाने से रोकने लगती है। चिल्लाने की आवाज सुनकर पीटर और माइकल वहाँ आ जाते हैं और कैमिला पर एक्सोर्सिज्म करना शुरू कर देते हैं और उसे डेमन से फ्री कर लेते हैं। तभी पीटर बच्चों के पास जाकर देखते हैं और उन बच्चों को देखकर लग रहा था कि डेमन ने उन पर भी इफेक्ट करना शुरू कर दिया है। Then next day Peter Michael को लेके जेल में आ जाते हैं जहां उसकी बेटी थी। वो लॉकअप में आकर अपने एक्सोर्सिज्म शुरू करने ही वाले होते हैं, लेकिन तभी वो डेमन जो कि एस्पेरेंजा के अंदर थी वो उन्हें एक्सोर्सिज्म करने नहीं देते और अपनी बातों में बहकाने लगते हैं। इसके बाद भी माइकल और पीटर मिलके एक्सोर्सिज्म स्टार्ट करते हैं और उनके ऐसे करने से वो डेमन काफी गुस्से में आ जाते हैं और एस्पेरेंजा के बॉडी को टॉर्चर करने लगते हैं और तभी वो डेमन गुस्से में आकर माइकल पर अटैक कर देते हैं और उसका कान काट लेता है। फिर नेल्सन उसे किसी तरह से इंजेक्शन देकर सेंसलेस कर देता है जिससे माइकल बच जाता है। और इसके साथ हम देखते हैं कि वह बाकी लॉकअप में जो लेडीज है जो किसी न किसी डेमन से पोजेस्ड है। तभी यह मेगली भी आ जाती है और अपनी बेटी की कंडीशन को देखकर बहुत रोने लगती है।
उसके बाद वो लोग डिसाइड करते हैं कि एस्पेरेंजा के साथ जो लेडीज इस जेल में डेमन से पोजेस्ड है उनको भी आज़ाद कर देंगे एंड वो लोग ऐसा ही करते हैं और डेमन से पोजेस्ड लोगों को सेंसलेस कर देते हैं। माइकल और पीटर सबके ऊपर एक्सोरिज्म करने के लिए रेडी हो रहे थे। यहाँ माइकल पीटर को वार्न करता है और कहता है कि तुम्हें इन सब डेमन को हराने के लिए उन सब की बातों पर यकीन नहीं करना होगा और ना ही उनके साथ कोई भी डील करना होगा। अगर तुमने ऐसा किया तो डेमन इस दुनिया पर राज कर सकते हैं। माइकल उन्हें बताता है कि उन्हें फादर नहीं बल्कि गॉड बनकर उन पर काबू पाना होगा, नहीं तो वो हम सब पर काबू करके सबको खत्म कर देंगे। इसके बाद पीटर वहाँ पर सभी पुलिस वालों को घर भेज देते हैं जिससे उन्हें कोई भी परेशानी ना हो। अब यह मेगली को यकीन हो जाता है कि पीटर की वेस में डेमन ही उसके साथ इंटीमेट हुआ था। इसके बाद पीटर सबको जेल से बाहर करके एक्सोरिज्म करने के लिए अंदर आ जाते हैं और उन दोनों के साथ सिर्फ डॉक्टर नेल्सन एक गार्ड भी प्रेजेंट था। दोनों फादर अपने एक्सोरिज्म स्टार्ट करने ही वाले थे, लेकिन तभी वहाँ की लाइट चली जाती है और वो गार्ड उन्हें कहीं नहीं मिल रहे थे। दूसरी तरफ लाइट जाने के बाद नेल्सन लाइट बोर्ड की तरफ जाने लगता है, लेकिन रास्ते में उसे एक डेमन मिल जाता है जो कि उस पर अटैक कर देता है। उसके चिल्लाने से दोनों फादर उसके पास आते हैं, जहाँ वो देखते हैं कि नेल्सन काफी ज्यादा इंजर्ड है। वो उन दोनों को यहाँ से भागने को कहते हैं और उसकी डेथ हो जाती है। और तभी वहाँ कई सारे डेमन आ जाते हैं और उनकी तरफ बढ़ने लगते हैं और उसके बाद यहीं पर दोनों फादर अपना एक्सोर्सिज्म स्टार्ट कर देते हैं और तभी वह मदर मेरी वाला डेमन आ जाता है, जिसे देखकर माइकल थोड़ा घबरा जाता है और उसे ठीक से एक्सोर्सिज्म नहीं हो पाता। तभी एक डेमन उस पर अटैक कर देते हैं जिससे वो काफी इंजर्ड हो जाता है। इसके बाद पीटर उन्हें लेकर यहाँ से भागने लगते हैं। तभी हम देखते हैं कि एस्पेरेंजा वाला डेमन उन पर नजर रख रहा था। इसके बाद दोनों फादर उनसे बचकर जेल वाले किचन में आ जाते हैं और डोर को अच्छे से बंद कर देते हैं। यह माइकल पीटर पर गुस्सा होता है और कहता है कि हमारे प्रेयर्स काम क्यों नहीं कर रहे, यानी कि एक्सोरिज्म क्यों नहीं काम कर रहा। अब यहाँ पीटर उसे सब कुछ सच बोल देता है कि उसके साथ और मेगली के साथ क्या हुआ था। ये सुनकर माइकल को काफी बुरा लगता है और वो समझ जाते हैं कि शायद इसीलिए पीटर के प्रेयर्स काम नहीं कर रहे। लेकिन पीटर माइकल से कहता है कि तुम्हारे प्रेयर्स काम करने चाहिए और काम बनना चाहिए। और अब यह माइकल रिवील करता है कि काफी टाइम पहले उसने उस डेमन से डील करके उसने उसकी सारी पावर को खो दी है, यानी कि अब वो प्योर नहीं है, जिस वजह से उसके भी प्रेयर्स काम नहीं कर रहे हैं। और यह माइकल पीटर से कहते हैं कि तुम कभी भी डेमन से डील मत करना, और ये कहकर ही उसकी डेथ हो जाती है। अब डेमन डोर खोल कर अंदर आने लगते हैं, जिस पर पीटर जल्दी से दूसरे रूम में आ जाता है और खुद के फोन से वीडियो बनाने लगते हैं, जिसमें वो कहते हैं कि 18 इयर्स पहले डेमन ने उस पर पजेस करके मेगली को प्रेग्नेंट कर दिया था।
इससे उसकी एक बेटी हुई थी। इसके बाद वो हिम्मत करके वो वीडियो चर्च के लीडर को सेंड कर देते हैं। फिर पीटर अकेले ही उन डेमन पर एक्सोरिज्म करने बाहर आ जाते हैं और एक्सोर्सिज्म करने से वहाँ के डेमन को तकलीफ होनी स्टार्ट हो जाती है। लेकिन तभी वह जीसस वाला डेमन आ जाता है जो कि पीटर का सबसे बड़ा डर था, लेकिन पीटर उनसे अब नहीं डरता और उन पर होली वाटर देने लगता है। तभी पीछे से एक डेमन आकर उसे सेंसलेस कर देता है। इसके बाद हम देखते हैं कि सभी डेमन्स ने मिलकर पीटर को एक जगह बांध के रखा है और उल्टा उस पर ही एक्सोरिज्म कर रहे थे ताकि पीटर के अंदर के गॉड को उससे बाहर निकाला जाए। इसके बाद सब इस दुनिया पर राज करेंगे। दूसरी तरफ उधर मदर मेरी वाला डेमन बच्चों के पास आ जाते हैं। इससे उनकी तबीयत खराब होने लगती है। यहाँ कैमिला उसे रोकने की कोशिश करती है, लेकिन वो डेमन उस पर ही अटैक करने लगती है और यह पीटर अपने अंदर की गॉड पावर से सभी डेमन की हालत खराब कर देते हैं। पीटर उस डेमन से अपनी बेटी को छोड़ने के लिए कहते हैं, लेकिन वो डेमन उसके साथ एक डील करने के लिए कहता है जिसे वो ऑर्फनेज के बच्चों के साथ उसके बेटी को भी छोड़ देगा, लेकिन बदले में उसे अपने अंदर की गॉड पावर को सैक्रिफाइस करना होगा। पीटर मजबूरी में आकर डेमन से वो डील कर लेता है और तभी सारे डेमन्स ऑर्फनेज के बच्चों को छोड़कर चले जाते हैं और वो डेमन भी एस्पेरेंजा की बॉडी को छोड़ देता है। अब पीटर अपनी बेटी को लेकर बाहर आते हैं, जहां मेगली अपने बेटी से मिलकर काफी खुश होती है। और नेक्स्ट सीन में हम देखते हैं कि पीटर सभी बच्चों के साथ चर्च में प्रे कर रहे थे और बच्चों की जान बचाने के लिए लोग उसे असल में ही गॉड मानने लगे और उनके मन में पीटर के लिए रिस्पेक्ट काफी बढ़ गई थी। उनकी ये बात न्यूज में भी आ जाती है। ये देखकर चर्च लीडर पीटर पर काफी प्राउड होते हैं। पीटर उनसे वीडियो के बारे में बात करने लगते हैं, जिस पर वो कहते हैं कि उन्होंने वो वीडियो देखे बिना ही डिलीट कर दिया क्योंकि वो पीटर से काफी ज्यादा खुश थे। वो जानते थे कि पीटर ने इंटेंशनली कुछ नहीं किया। यह एस्पेरेंजा और कैमिला आते हैं और पीटर को हग करके काफी खुश होते हैं और एस्पेरेंजा को अब तक पता नहीं था कि उसके डैडी पीटर हैं। तभी हम देखते हैं कि पीटर की आंखों के कलर बदल रहे थे, यानी उनके अंदर अब वो डेमन आ गए थे। चर्च लीडर उसे पहचान लेते हैं और काफी घबरा जाते हैं। डेमन उन्हें यह बताते हैं कि पीटर ने ही अपने बच्चों और बेटी को बचाने के लिए अपने अंदर की गॉड पावर की सैक्रिफाइस की है। और तभी हम देखते हैं कि एस्पेरेंजा की आंखें भी बदल रही है, लेकिन उसके अंदर कोई भी शैतान नहीं था, बल्कि उसके अंदर खुद गॉड थे। इन सीन में हम देखते हैं कि पीटर वेटिकन सिटी में है, यानी कि वो डेमन अब पीटर के थ्रू पूरे दुनिया पर राज करने वाला था। और इसी के साथ ये मूवी यहीं पर एंड हो जाती है। तो आज के वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए bye, keep smiling and be healthy.